कितनी भी बड़ी पीड़ा जीवन में आजाए, आप रोगे नहीं, आप तूटोगे नहीं एदि आध्यात्मिक होतो ठाकुर जी इतनी कृपा करते हैं बंदो कितना भी बड़ा विशाद जीवन में आजाए आपको पीड़ा नहीं हो सकती हाँ पीड़ा होगी किस बात की होगी मैं ठाकुर जी से दूर क्यों हूँ मैं कथा क्यों नहीं सुन पा रहा मैं व्रद्दावन क्यों नहीं जा पा रहा भगवत संबंधी भावों की पीड़ा हो सकती है फिर संसार के अभाव की पीड़ा खतम हो जाती है थाकुर जी की शरणागति आने के बाद और ठाकुर जी के आप मानते हो कि आप शरणागत हो गये हो फिर भी सानसारिक पीड़ाएं बनी हुई और अब सिर्णागत हुए नहीं हो आप तो एड्मिशन लेने गए थे लेकिन वहाँ पर एड्मिशन हुआ नहीं है आपका थाकुर जी जिस दिन स्विकार कर लेंगे उस दिन सांसारिक पीड़ा अनुभवी होने बंद हो जाएगे फिर विशाद नहीं होगा